की इम्यून सिस्टम को हेल्प करता है बैक्टीरिया को मारने के लिए। तो पूरे डिटेल से जानेंगे इस वीडियो के अंदर। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। C3 and C4 are complement protein that are part of the body immune system and help kill bacteria and viruses. This is a measuring the C3 and C4 level in the body can help diagnose and measure immune complex disease, inflammation, joint disease and renal disease. जो C3 C4 होता है वो एक तरह का प्रोटीन होता है और ये प्रोटीन जब हमारे बॉडी के अंदर होता है तो ये हमारे बॉडी के इम्यून सिस्टम को हेल्प करता है। जब कहीं से कोई बाहरी बैक्टीरिया या वायरसेस आपके बॉडी के अंदर इंटर करते हैं तो ये उसको किल करने में मदद करता है। साथ ही साथ C3 C4 का जो रेंज होता है वह ये डायग्नोस करने में हेल्प करता है कि आपको किसी तरह का कोई इम्यून कॉम्प्लेक्स डिसीज तो नहीं हुआ है, इन्फ्लेमेशन तो नहीं हुआ है, कहीं पे ज्वाइंट में डिसीज तो नहीं हुआ, साथ ही साथ रीनल डिसीज तो आपको नहीं हुआ है। तो इन सब बारे में, इन सब चीजों के बारे में जानने में बहुत ज्यादा मदद करता है। जो C3 C4 जो होता है अगर ये डिक्रीज हो जाए तो इसके बारे में हम जानेंगे। डिक्रीज लेवल हमें बताता है कि आपको किसी तरह की insufficiency, genetic disease, acquired deficiency like lupus nephritis and colitis, vascular करके कोई तो बीमारी तो नहीं है। ये बताता है कि अगर आपका C3 C4 का लेवल अगर कम हो जाए तो। साथ ही साथ ये पता चलता है कि जो डिसीज होता है, डिसीज या एम्स होता है, उसमें आप देखते हो सेवरल इन्फेक्शन जैसे कि acute streptococcus GN, active SLE, alcoholic liver disease and hepatitis या एक्वायर्ड अगर किसी तरह की कोई बीमारी है तो उस कंडीशन में जो होता है कि जो C3 C4 level होता है वो कम हो जाता है। साथ ही साथ एंजियोडीमा में भी ये चीजें देखने को मिलता है। लेकिन अगर इसका रेंज अगर बढ़ जाए, यानी कि C3 C4 अगर बढ़ता है तो क्या पता चलता है कि आपको किसी तरह का एक्यूट फेस ऑफ रिस्पॉन्स जैसे कि biliary obstruction and focal glomerulosclerosis and skin condition जैसे कोई ना कोई बीमारी आपको हुआ हो, या आप ये देख सकते हैं कि आपको डर्मेटाइटिस हुआ हो, या हेमेंस हो सकता है, अल्सराइटिस कोलाइटिस हो सकता है, क्रोन डिसीज हो सकता है, या prostatic arthritis and rheumatoid arthritis में भी जो C3 C4 level होता है वह बढ़ जाता है। साथ ही साथ आप देखोगे अगर rheumatoid fever, inflammation, kidney disease अगर हुआ है, किस तरह का इन्फ्लेमेशन हुआ है, तो वो चीजें भी हो सकता है। लेकिन यहाँ पर हम एक चीज जानेंगे कि जो C3 जो होता है वो एक्चुअली में क्या होता है, या जब कम होता है तो फिर एक्चुअली में क्या होता है, थोड़ा विस्तार से देख लेते हैं। जो C3 level होता है वो can also indicate inflammation disease such as a septicemia and infection cases by the fungi और parasites. High C3 level can indicate inflammation in the body such as the ulcerative colitis, sarcoma, leukemia, uh, Hodgkin lymphoma and diabetes. तो ये मेन रूप होता है, ये मेन चीजें होता है जहां से आपको सी थ्री का रेंज अगर कम होता है या ज्यादा होता है या डॉक्टर के इनमें से किसी तरह की कोई डाउट आता है तो डॉक्टर टेस्ट करवाता है। सेम आप देखोगे अगर जो सी फोर जो लेवल है अगर लो है तो इंडिकेट करता है कि आपको एंजियोडीमा, इम्यून कॉम्प्लेक्स डिसीज और क्रायोग्लोबुलिनेमिया एंड कोल्ड एग्लूटिनेशन डिसीज हुआ है। तो कोल्ड एग्लूटिनेशन डिसीज क्या होता है कि आप देखोगे ना, जैसे कि आपका कोई भी सैंपल है, जैसे हीमोग्राम का सैंपल, ब्लड सैंपल है हुए, तो देखने में लगेगा सैंपल ठीक है, लेकिन उसमें अंदर से ना एग्लूटिनेशन है ना, नहीं जमना चालू हो जाता है। ऐसे सैंपल को हम क्या करते हैं, हीट करते हैं, हीट करने के बाद से फिर हम टेस्ट को।